तो आजकल जो है ना बच्चे धूप आ रही है तो धूप में खेल रहे हैं राजियू गाधी पंचायद 22 ग्राम पंचाय सुन्दरपुर रेकवाल दो किलिमेटर से लगवग ये चला के लेके आए हैं ये लैसून धन्या वगर सब कुछ पड़ा हुआ है तो ये हैं पौजी माता जी ने जो है ना हाथों में पहन ली है हमारी पुस्तेनी धरोहर है वाई तो इसको भी समालना जरूरी है हेलो जी गुद मॉर्निंग कैसे हैं आप आई होप कि आप सब लोग ठीक होंगे और हम भी एकदम मस्त हैं तो आज के व्लोग की सुरुवात होती है सुबह के लगवग दस बजे से और बात करें मौसम की तो मौसम जो है ना कल और परसन से जाड़ा ठंडा है और बादल भी लगे हुए हैं सुबह सुबह जो है ना सब लोग अपने अपने काम पर लगे हुए हैं तो माता जी जो है ना यहाँ पर पन्नी इखटा कर रही है क्योंकि उस वाले में से जो है ना हमने पन्निया सारी निकाल दी है तो माता जी जो है ना जो अच्छे अच्छी पन्नी है समेट के तई बना के उसको रख दे रही है क्योंकि बाद में काम आएंगी पापा जी भी अपने काम पर लगे हुए है बापु जी ने जो है न जो बक्रियां ब्याई हैं वो बहार से बात के रखी है दो बकरियां वहाँ पर बादी है और एक बकरी वहाँ पर बादी है और इनके बच्चे देखो यह है आजा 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 यह देखो खेल लगने के लिए आ रहा है और इधर उदर फुदक रहे हैं तो आजकल जो है ना बच्चे धूप आ रही है तो धूप में खेल रहे तो अभी हम लोग हो गए हैं रेडी और साथ में हमारी भावी जी भी रेडी हुई है और हम जाने वाले हैं इस निलू पर अपनी हम लोग जा रहे हैं अभी डॉकिमेंट का काम कुछ रह गिया है तो अभी कुछ डॉकिमेंट बनाने हैं तो उसके लिए जा रहे हैं हम लोग और हम जा रहे हैं आज दौलतपुर क्योंकि वहाँ पर जो है ना कैम्प लगा हुआ है तो हम लोग पहुँच गए हैं आधरकाट केंद्र और ये है राजियू गाधी पंचायद बहुन ग्राम पंचायद सुन्दरपुर रेकवाल में तो हम लोग पहुँच गए हैं घर और ओ सामने तो है इसको टीवी लगा दी है आपने चलाई अधरकाट केंद्र पर बहुत ज़्यादा टाइम लग जया है क्योंकि एक तो नेट का इशू और उपर से थोड़ा सा भीड़ भी ज़्यादा थी तो इसलिए ज़्यादा टाइम लग जया है तो अब जो है हम लोग खाना वगर खाते हैं तो खाना हमारी भाबी जी पार और मम्मी पापा लोगों ने खाना बना रखा है जोली और चावल और इसके साथ में बना रखी है चटनी जिसमें की लैसुन धनिया वगर सब पूछ पड़ा हुआ है और काफी टेस्टी है और हम लोग खाते हैं और हमारे साथ में यहापे बैठा है गुड्डू पू यह वाले घर को अपना साफ कर रहे थे ना अंदर से समान अगरे निकाल ले थे तो हमको एक चीज मिली थी जिसमें बोला भी था कि भावी जीने की यार मैं इसको पहन के भी दिखाऊंगी तो क्या मिली थी हमको आपको याद आगी होगा हमको मिली थी पूजी तो यह है पूरे करके सफाई करके हाँ पर सुखाने डाली है और पूरे तरीके से सूख गई है तो अब जो है इनको पहन के ट्राइ करते हैं तो मम्मी भी पहने की और भावी जी भी पहने की और किसके हातों में ज्यादा अच्छी लगती है वो तो आपी लोग बताओगे तो अबी एनको ब्लाता ओं पहनने के लिए और भावी जी लगता हूं यहां पे माता जी भी आ गए है औरर पहले ही प्ले दगए और। यह किशिछ के जा चांदी के हैं न तो पहले लगा रहे है अब है जब आएसे दिखाओ यह दिखाओ यह किते मुस्त लग रहे हैं और चमक भी रहा है क्योंकि पुराना चांदी है ना चमक ज्याद़ होती है न फॉर और फेल्ड इस गूल्ड तो अब पर पहने हैं लेकिन मे पर दन से अगानियर के पाट लेकिन अब ही टक तो चॉल ने थी लेकिन आजकल पिर से चॉल हो री इन की हो रिना फिर से आने लग जया है तो पहनने लगए लोग बीच में तो गया भी हो गए तह सब कुछ इस तरीके से दिख रहे हैं माताजी के हाथों में पहुंचिए ज क अब जो है माता जी ने तो पहन के दिखा दिया है और अब बारी आती है भावी जी की है ना सौक लग रहा है वहनने का तो चलो अब जो है माता जी के हातों से खोलते हैं और भावी जी के हातों में पहनाते हैं तो माता जी ने जो है ना अपने हातों से खोल दी है और अब जो f primary अब Bhabie जी ने भी पहन ली है और कुछ इस तरीके से दिख रही है Bhabie Miche के हातों में कैसी लग रही है comment section पर बता ना तुमें कैसे लग रही है और अप में जीदा अच्छी लग माता जी के हाथों में भी कुछ इस तरीके का लुग आ रहा था और आप लोग बताना की कैसी लग रही हैं हमें तो बहुत अच्छी लगए क्योंकि पहाडी कलचर अपना भई उत्रहंचा कल्चर है ये तो पुस्तेशनी कलचर और यह हमारी निया तो मतलब की मेरी पापा की आमा के हैं यह मतलब बड़ी आमा ने छोटी आमा को दिये तो मदी को ढूंजे है अभी तो इनको दिये हैं लेकिन तो कमदर करके कर लिए लेंगे क्या तो खरते हैं तो हमारी पुसंते तरोह रहे वह वैं this अब जो है हम लोग के असलो करते हैं कुछ नो सब लोग कंटे पर लग गए है भावी जी टस्तिक पढ़ाने लग गए हैं और माता जी जानरों का पापा जी अभी अप नहीं वाले होंगे और अब जो है मैं आज की विलोग को यहीं पर समाप्त करता हूं मैं लक्समन उत्राखंड की गोला पार से मिलता हूं आप से अगली नेक्स व्लोग में तब तक के लिए बाई बाई